Good evening everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आपके काफ़ी सारे सवाल ऐसे रहते हैं जब हम लोग गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपेयर करते हैं, हमारे माइंड में काफ़ी रहता है कि हमें नींद बहुत आती है, हम घर के कामों से इतना थक जाते हैं कि जब पढ़ने का टाइम आता है तो फिर हम लोग बिल्कुल टूट जाते हैं और बुक्स खोल ही नहीं पाते। येस, पढ़ने का मन बहुत करता है लेकिन घर के काम इतने होते हैं, स्कूल जॉब वर्क इतना होता है अगर आप प्राइवेट स्कूल में जॉब कर रहे हैं कि एक्चुअली में टाइम नहीं मिल पाता है। और फील हमें बहुत गिल्टी भी फील होती है जब हम अपने टाइम टेबल को बनाते हैं और हम उसको फॉलो नहीं कर पाते हैं। एक्चुअली में बहुत बुरा लगता है, ये मेरे साथ हो चुका है, इसीलिए I can understand your problem. पर कहते हैं ना, अगर आपको सक्सेस पानी है, अगर इंडिपेंडेंट बनना है तो थोड़ा सा कष्ट और हो सकता है बहुत ज़्यादा कष्ट भी खाना पड़े, क्योंकि इंडिपेंडेंट बनना एटलीस्ट एक लड़की के लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और वो जितना जल्दी इंडिपेंडेंट हो जाए, स्पेशली शादी से पहले हो जाए, तो उसके फ्यूचर के लिए बहुत अच्छा होता है। क्योंकि जब आप इंडिपेंडेंट होते हैं ना, तभी भी आपकी रिस्पेक्ट होती है पूरी समाज में, आपके हस्बैंड की नज़र में और आपकी पूरी अपने इन लॉज की फैमिली में। ये आप लोग में से काफ़ी सारे लोग जो होंगे इससे सेटिस्फाइड भी होंगे। एंड कुछ लोग ऐसे होंगे जो समझते होंगे दूसरों के एक्सपीरियंस से और अपनी शादी से पहले ही अपने आप को सेटल करना चाहते हैं। सी, चाहे आप टीचर हो चाहे आप टीचर नहीं हो, नॉन टीचिंग पोस्ट से हो, पर मैं हमेशा आप लोगों को यही बोलूँगी, अगर आप लोगों ने भी टीचिंग कोर्स किया है, कोई भी, चाहे आप लोगों ने प्राइमरी टीचर के लिए किया है या टीजीटी या पीजीटी के लिए कोई भी कोर्स किया है, आप लोग सबसे पहले अपना टारगेट गवर्नमेंट जॉब को रखें। प्राइवेट स्कूल्स के चक्कर में बिगनिंग में मत पड़िए। I know कि मन बहुत करता है कि जैसे हम अपना बीएड करके निकलते हैं या डाइट करके निकलते हैं, जेबीटी करके निकलते हैं, हमारा बेसिकली हमें लगता है कि हम अच्छे से स्कूल में जॉब मिल जाए और हम लोग बच्चों को पढ़ाएं। ये शुरू में बहुत अच्छा लगता है, बट जब तीन साल, चार साल, पाँच साल होते हैं, शुरू में ये लगता है कि अब हम स्कूल में ज्वाइन करते हैं, अब स्कूल में, but you will end up exhausted. आपको एंड में सारी फ्रस्ट्रेशन ही मिलती है because it is a very challenging job to work in private schools, चाहे वो दिल्ली के हों चाहे वो दिल्ली के बाहर हों। जॉब सिक्योरिटी आपको पता है कोई भी नहीं होती है प्राइवेट स्कूल्स के अंदर। आजकल हर एक स्कूल के अंदर there is a contractual post only. हर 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 साल टीचर्स का कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू किया जाता है एंड इतना ज़्यादा वर्कलोड होता है, इवन जो एम एन सीज़ के एम्प्लॉयज़ होते हैं उनसे ज़्यादा वर्क जो होती हैं टीचर्स कर रही होती हैं उन्हीं सात आठ घंटों में, विदाउट एनी इंजॉयमेंट। बहुत ही कम स्कूल्स होते हैं जिसमें आप लोगों को ब्रेक मिलता है एंड किसमें आपको पूरा गवर्नमेंट ग्रेड भी मिलता है। There are some schools in Delhi also, जैसे कि जिसके अंदर आपको सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं जो गवर्नमेंट जॉब में मिलती है, बट येस उसके अंदर ये होता है कि स्ट्रिक्टनेस बहुत ज़्यादा होती है, पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा होती है। बट येस, तभी भी मैं आपको ये बोल सकती हूँ, as compare to other schools there are some schools, private schools भी हैं जिस जो जो होते हैं गवर्नमेंट एडेड, मतलब गवर्नमेंट के अंडर आते हैं, जो गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों तरफ से जिनको फंड मिलता है। बट इससे पहले मैं आप लोगों को यही बोल दूँगी, go for a target government job only. And अगर आप लोग मॉर्निंग में नहीं उठ सकते हैं या नाइट में, जो भी, see it depends on you, time table कैसा भी हो, चाहे वो सुबह का हो चाहे वो रात का हो, पर वो फिक्स्ड होना चाहिए कि अगर आप सुबह पढ़ रहे हो तो सुबह ही पढ़ रहे हो, दिन रात को पढ़ रहे हो तो रात को ही। कोई कोई मॉर्निंग पर्सन होता है उसको जल्दी उठ के पढ़ना अच्छा लगता है, कोई कोई बहुत नाइट पर्सन होता है वो रात को पढ़ पाते हैं। जैसे I am a night person, मैं रात को ही पढ़ पाती थी, सुबह मुझसे नहीं उठा जाता था। वो आज तक की मेरी प्रॉब्लम है, हमेशा सुबह मेरे को ज़्यादा नींद आती है। बट येस, आप लोगों को पढ़ना रेगुलर स्टडीज़ पे है। अगर आप लोग अपना प्रॉपर टाइम टेबल नहीं बना पा रहे हैं तो मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि अपना एक दिन, एक एक दिन का टाइम टेबल बनाइए या वीकली टाइम टेबल बनाइए और देखिए आप उस पर कितना फोकस कर पाते हैं। अगर चार घंटे ही निकल पा रहे हैं, चार घंटे पढ़िए, पर इतना मन लगा के पढ़िए कि चार घंटे के अंदर छः घंटे की पढ़ाई हो। It depends on you on कितना फोकस है। भले ही अब आप आठ घंटे पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन तीन घंटे हमें घर की टेंशन हो रखी है कि घर का ये काम करना है, बच्चों के होमवर्क कराना है, बच्चों के एग्जाम्स हैं, अभी हस्बैंड को भी टाइम देना है, तो फिर वो सारा वेस्ट है। इसीलिए चार घंटे अगर आपको मिल रहे हैं तो आप उसी में पूरा फोकस्ड होके पढ़िए। And positivity is the key for every success. आपको अच्छा सोचना है, पॉजिटिव रहना है। अगर आप पॉजिटिव रहेंगे तो थिंग्स भी जो होती हैं ना आपकी फेवर में आने लग जाती है। This is my personal experience. अच्छा सोचेंगे तो अच्छा ही होगा। येस, डेफिनेटली सोचिए कि this time I will get the government job, definitely definitely मेरे को गवर्नमेंट जॉब मिलेगी मिलेगी। और हमेशा आई कैन do it को रिप्लेस करिए I will do it. I can do it होता है कि मैं कर सकती हूँ, कर सकता हूँ, बट येस आपको इस पर फोकस करना है कि आई विल डू इट, मैं डेफिनेटली करूँगा या करूँगी। सो, सबसे पहले मैं आप लोगों को यही बोलूँगी, क्योंकि बिगनिंग में ऐसा लगता है कि हम अपने सेक्रीफाइस बहुत कर लेते हैं, जो गर्ल्स होती हैं, हाउस वाइफ्स होती हैं या वर्किंग होती हैं, बिगनिंग में बहुत होता है हम हम सेक्रीफाइस कर लेंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, सबको खुश करने के लिए। But basically that is a wrong. मुझे ऐसा लगता है कि सबसे पहले आप लोगों को खुद को खुश रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप खुद खुश होंगे तो तभी आप बाकी जनों को भी, अपने फैमिली मेम्बर्स को भी खुश रख पाएंगे। और खुशी कब होगी? जब आपका करियर सेट होगा, आप इंडिपेंडेंट होंगे, आप किसी के ऊपर एक भी पैसे के लिए डिपेंडेंट नहीं होंगे, तभी वो खुशी आती है। और ये बेटर है आप जितने ज़्यादा इंडिपेंडेंट शादी से पहले हो जाएँ वो बहुत अच्छा है, क्योंकि पेरेंट्स ही वो होते हैं जो सबसे ज़्यादा आपके करियर के बारे में सोचते हैं, आपकी खुशी के लिए सोचते हैं। क्योंकि मैरिज के बाद आपको पता है कि इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आती हैं शादी के साथ, बहुत सारे गिफ्ट्स मिलते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ, जिसमें हम अपने आप पे फोकस कर ही नहीं पाते हैं। शुरू के छः सात साल तो हमारे ऐसे ही निकल जाते हैं फैमिली के लिए करते करते, और हम पढ़ाई पे फोकस नहीं कर पाते। और फिर हमें छः सात साल के बाद रियलाइज़ होता है कि येस, हमने अपना करियर पूरा ख़राब कर दिया। इतना एजुकेशनली क्वालिफाइड होने के बाद, हम इतने पढ़े लिखे होने के बाद ही कई बार किचन में ही फंसे रह जाते हैं और लगता है कि इतनी पढ़ाई ही क्यों करी जब हमें ये किचन का काम ही करना था। तो मैं आप लोगों को यही बोलूँगी, अपना एक प्रॉपर स्केड्यूल बनाइए, टाइम टेबल बनाइए। अगर ज़्यादा नींद आती है तो मैं आप लोगों को ये बोलूँगी, अगर मॉर्निंग में आप उठते हैं तो उठते ही पहले आप फ्रेश हो जाइए और नहा लीजिए, उसके बाद जो टी कॉफ़ी आप लेते हैं, क्योंकि जैसे ही हम नहा लेते हैं तो हमारी सुस्ती थोड़ी सी कम हो जाती है। और अगर नहीं सुबह उठ सकते हैं, अगर रात को लेट तक सुबह तीन चार बजे तक पढ़ सकते हैं तो वो वेल एंड गुड है। I know house wife के लिए बहुत मुश्किल होता है, बट हाउस वाइफ आपको भी थोड़ा बहुत अपनी फैमिली मेम्बर से हेल्प लेनी पड़ेगी। अगर कुछ पैसे दे के मेड से हेल्प हो सकती है तो आप मेड लगा सकते हैं।
बर्तन झाड़ू पोछे के लिए। येस, खाना आप डेफिनेटली बना सकते हैं और जो भी काम करें ना, टाइम मैनेजमेंट के साथ करिए, टाइम देख के करिए, क्योंकि टाइम बोलते हैं ना, टाइम बहुत वैल्यू होता है। टाइम एक बार निकल जाता है तो फिर वापस नहीं आता है। तो इसीलिए अपने हर एक चीज़ को बिल्कुल टाइम मैनेजमेंट करके रखिए कि मुझे आधे घंटे या एक घंटे के अंदर किचन से पूरा काम करके निकलना ही निकलना है, इससे ज़्यादा मैं टाइम नहीं दे सकती हूँ। और जितना भी वेल मैनेज्ड हो, जितनी सफाइयाँ हों, ये आप एग्जाम्स के बाद भी कर सकते हैं। और स्टिल अभी DSSSB की न्यू वैकेंसीज़ भी मैंने आपको बताया था, वो भी आएंगी। येस, अभी आप फिफ्टीन अगस्त का वेट करिए, मे बी कुछ वैकेंसीज़ आपकी केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसीज़ है वो भी आने वाली हैं, आपकी EMRS है, नवोदय विद्यालय है, काफ़ी सारी वैकेंसीज हरियाणा की वैकेंसीज़ हैं, टीचिंग पोस्ट की काफ़ी सारी वैकेंसीज़ आएंगी। तो अपने आप को क्वालिफाइड रखिए, अपने आप को पूरा वेल वर्स्ड रखिए, क्योंकि आपको पता है कि इंग्लिश हर एक किसी भी जगह का, आप किसी भी स्टेट का एग्जाम दे रहे हैं, इंग्लिश आपको आएगी, हिंदी आती है, मैथ्स आती है, रीजनिंग आती है, जनरल अवेयरनेस। तो ये कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो आपको अगर आप DSSSB के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो बाकी चीज़ों में भी आपको बहुत हेल्प आउट करेंगे। बस आपको करना क्या है, पॉजिटिव रहना है, खुश रहना है, अपनी हेल्थ का बहुत ध्यान रखना है और पॉजिटिव लोगों के आसपास रहना है। अपने आसपास सिर्फ पॉजिटिव लोगों को रखना है जो आपको ये बोले कि तू कर सकती है, तू कर सकता है। ऐसे लोगों से बिल्कुल दूर रहिए जो बोलते हैं कि तुझसे नहीं होगा, क्यों टाइम वेस्ट कर रही है, अब इस उम्र में पढ़ के क्या करोगे। डेफिनेटली ये लोग बहुत बोलते हैं, बट ऐसा आपको नहीं सोचना है। ऐसे लोगों से जितना दूरी बना के रखे उतना ही अच्छा है। एंड अपने जो भी फ्रेंड्स हैं जो बहुत पॉजिटिव हैं, या आप अपनी मोटिवेशन के लिए पॉजिटिव सॉन्ग्स भी सुन सकते हैं अगर आपको म्यूज़िक पसंद है। बट येस, अपने लिए एक ऐसा टाइम ज़रूर निकालना है अकेले में जिसमें सिर्फ आप अपने से बात कर सकें, ना उसमें मोबाइल फ़ोन होना चाहिए, आप घूम रहे हैं और अपने आप से बात सकें एक्चुअली में आपको चाहिए क्या। जब आपको पता होगा आपको क्या चाहिए, डेफिनेटली आप उसके लिए, उसको पाने के लिए हम मेहनत तभी करते हैं। और अगर हम कंफ्यूज रहेंगे कि अभी तो मुझे ये करना है, अभी मुझे फैमिली को खुश रखना है, तो, तो फिर आप ये नहीं कर पाएंगे। एक बार में अपना एक ही टारगेट रखिए। इस टाइम आप ये रखिए कि मुझे अपने आप को स्टैंड करना है, चाहे आप बॉय हैं या चाहे गर्ल हैं, अपने आप को मुझे स्टैंड करना है ताकि मैं अपनी फैमिली को हर एक वो चीज़ दे सकूँ जो मुझे देनी चाहिए। मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी और अपने लिए भी, अपने आप को भी, मैं अगर मैं इतनी पढ़ी लिखी हूँ या मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ तो अपने आप को भी मैं वो हर खुशी दे सकूँ जो मुझे गवर्नमेंट जॉब से मिल सकती है। तो डेफिनेटली आप लोगों को ये चीज़ बाद में रियलाइज़ हो। इससे पहले जितने भी फ्रेशर टीचर्स हैं, अपना पूरा टारगेट, अपना फोकस अपना गवर्नमेंट जॉब पे रखिए। बिगनिंग में अगर स्कूल ज्वाइन करना है तो करिए, लेकिन येस इतना ज़्यादा फोकस उस पर मत करिए कि आप लोग अपना टाइम पूरा उसमें गंवा दें, क्योंकि जब हम, लेकिन येस बेनिफिट ज़रूर मिलता है अगर आप लोग प्राइवेट स्कूल में भी जॉब करते हैं तो आपकी नॉलेज बहुत अपग्रेड रहती है। आपको एटलीस्ट आप छः सात घंटे अपनी बुक्स के टच में रहते हैं। हाउस वाइफ्स क्या होती है जनरली किचन के वर्क के काम में ही लगी रह जाती है और उनको पढ़ाई करने का टाइम नहीं मिलता। एटलीस्ट जॉब करने के बाद छः सात घंटे ऐसे होते हैं जिसमें आप बुक्स के, you are surrounded by students and books, तो हम कुछ ना कुछ पढ़ाते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, जिससे हमारी नॉलेज भी क्या होती है, इंक्रीज़ होती है। तो ये जॉब का फ़ायदा बहुत होता है। बट येस, अगर आपकी नॉलेज ऑलरेडी बहुत अच्छी है, अगर आप लोगों को जॉब की कोई नीड नहीं है तो डेफिनेटली घर पे रह के अपनी पढ़ाई करिए और मैक्सिमम टाइम जितना हो सके छः घंटे, सात घंटे, दस घंटे अपनी पढ़ाई को दे सके वो दे दें।
और एक हफ्ते के अंदर अपने एक दिन ऐसा निकालिए जिसमें आप सिर्फ रिवीजन करें, पूरे जो छः दिन में आप लोगों ने पढ़ा हो वो डेफिनेटली आप उसको रिवाइज़ करें। पूरे दिन में एक डेढ़ घंटा आप लोगों को मैथ ज़रूर करनी है, एक से डेढ़ घंटा आपको रीजनिंग ज़रूर करनी है। इंग्लिश हिंदी आप लोग ऑल्टरनेट डेज पे कर सकते हैं और जी के आपको रोज़ एक घंटा पढ़ना ही पढ़ना है। एंड तीन घंटे अपने सब्जेक्ट के लिए ज़रूर निकालने हैं, जिससे हमारा इक्वल टाइम डिवाइड हो जाएगा, तीन घंटे तीन घंटे, that is more than enough अगर आप एक एवरेज स्टूडेंट है, अच्छी नॉलेज है आप लोगों को। सो, फिर भी आपको कैसा भी डाउट है you can always ask me in the comment session. So time लगेगा, किस्मत बदलने में टाइम लगता है, तो धीरे धीरे बोलते हैं ना, slow and steady always wins the race. चलते रहिए चलते रहिए, कभी धीरे चलिए कभी फास्ट चलिए, बट रुकिए मत, सिर्फ चलते रहिए और मेहनत करते रहिए। So till the time, thank you everyone, have a nice day.